Hi guys, welcome to Baisakhi's Diary. मैं यहाँ Idli sambar बनाने के लिए सांभर के लिए वो जो अरहर की दाल होता है उसको प्रेशर कुक करने के लिए दाल को भिगो के दे दिया और उसमें थोड़ा हल्दी और नमक दे के और पानी दे के उसके प्रेशर उसको प्रेशर कुकर में चढ़ा दिया। और मैं आज Idli sambar बना रही हूँ तो मैंने सोचा कि आपको भी प्रोसेस बताती चलूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ। और इसको मैं प्रेशर कुक होने के क्या गैस पे चढ़ा दिया। ये देखिए, मैंने इडली की बैटर पहले से ही बना के रखी थी। जो चावल और बीरी का जो मिश्रण होता है उसको मैंने रात में भिगो के उसको ग्राइंड करके उसको 10 घंटे रखा था, वो फूल के ऐसे हो गया था। और उसको मैं थोड़ा नमक दे के उसको अच्छे से फेंट रही थी ताकि थोड़ा जो इडली है थोड़ा फ्लफी बने। तो मुझे नमक कम लगा तो मैं यहाँ और थोड़ा नमक दे रही हूँ और उस, उसको अच्छे से फेंट रही हूँ। जितना आप फेंटेगा उतना अच्छा है, उतना नरम बनेगा। और देखिए मैंने अच्छे से फेंट लिया है। उसके बाद जो इडली का स्टैंड जो है ना, उसको मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ सारे, जिसमें मैं बैटर थोड़ा थोड़ा डालूँगी इडली के, वहाँ पे मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। <coughs> सॉरी, देखिए मैंने यहाँ पे तीन जो होता है, तीन में थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल के उसको अच्छे से ग्रीस कर दूँगी। इसको देखिए हाथ से अच्छे से आपको ग्रीस करना होगा ताकि हर जगह लग सके, ताकि जब आप इडली निकाले ना तो नीचे चिपके ना, इसीलिए ऑयल से अच्छे से ग्रीस करिएगा। देखिए मैंने यहाँ सब इडली के स्टैंड को ग्रीस कर दिया है। तो मैं फिर इडली का बैटर थोड़ा थोड़ा लेके मैं डाल रही हूँ। यहाँ पे बड़ा चम्मच था तो मैंने उसको रख दिया। उसके बाद देखिए मैंने छोटे चम्मच से ही सारे इडली के जो मोल्ड है उसको भरना स्टार्ट कर दिया है। थोड़ा थोड़ा सब में थोड़ा थोड़ा देके मैंने भर दिया था।
देखिए, यहाँ पे भरने के बाद मैंने इडली का जो मोल्ड होता है उसमें थोड़ा पानी दे दिया था और उसके अंदर जो कंटेनर को जो भरा था ना, उसको मैं दे दे के उसको स्टीम देने के लिए रख रही हूँ। और फिर चलिए सांभर की तैयारी करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई गैस में बिठा दिया है और उसमें थोड़ा ऑयल ले लिया है मैंने। मैंने ऑयल लेने के बाद उसमें जो मस्टर्ड सीड्स होता है ना, जो काला मस्टर्ड सीड, उसको दे दिया और सूखा मिर्च और सब दे दिया। उसके बाद जो प्याज काट के रखा था मैंने, उसको दे दिया। मैंने वेजिटेबल के लिए गाजर लिया था और मैंने वेजिटेबल में यहाँ जो गाजर होता है, गाजर और पंपकिन को छोटा छोटा काट लिया था और उसके साथ टमाटो भी लिया था और उसको मैं डाल दूँगी। देखिए, टमाटो को बाद में डालूँगी। पहले गाजर और पंपकिन को डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। उसके बाद जो इमली का पानी मैंने रखा था ना हाँ उससे पहले थोड़ा हल्दी और थोड़ा नमक भी डाल दीजिएगा। और उसके बाद इस जो वेजिटेबल को मैंने इमली का जो पानी में इमली को भिगा के रखी थी पहले ही भिगो के रख दिया था मैंने, उस इमली के पानी को मैंने उसमें डाल दिया। इमली के पानी में ही वो वेजिटेबल पकेगा, इसलिए इमली के पानी को डाल दिया। देखिए, इसको डाल के मैंने ढक दिया था ताकि जल्दी जल्दी हो जाए। कुछ समय बाद देखिए ये हो गया है, ये पक गया है। ये पक गया था। कुछ समय बाद मैंने इसमें टमाटर डाल दिया। उसके बाद जो मैंने अरहर की दाल जो मैंने प्रेशर कुक करके रखा था, उसको भी मैंने डाल दिया। थोड़ा सा नमक कम लगा तो मैंने उसमें नमक ही डाल दिया। देखिए, ये अरहर के दाल जो प्रेशर कुक करके रखा था, उसको डाल के मैंने थोड़ा उसको मिक्स कर दिया और उसके ऊपर थोड़ा पानी भी डाल दिया। आपको जितना चाहिए उतना पानी डालना, ज़्यादा पानी नहीं डालना। और मैंने यहाँ देखिए सांभर का जो मसाला आता है ना, बाज़ार से ही लाया था मैंने, वो मार्केट्स में जो सांभर का मसाला आता है उसी को मैंने उसमें स्प्रेड कर दिया। ये देखिए इडली और सांभर बन के रेडी है और सांभर बहुत ही बढ़िया लग रहा था। आप ज़रूर ट्राई करिए।